हाय फ्रेंड्स, मैं Dr. Amit Maheshwari आप सभी का स्वागत करता हूं। मेरी टीम से बहुत सारे लोग ये प्रश्न पूछते हैं कि सर कुछ ऐसा बताएं कि हमारी सेल बढ़ जाए, हमारे कस्टमर बढ़ जाएं, हमारे बिजनेस में प्रॉफिट बढ़ जाए। तो मैं आप लोगों को जो बात बताने वाला हूं ना, वो बात सबसे पहले मैं अपनी कंपनी में इंप्लीमेंट करता हूं। मेरी कंपनी है मेटास ओवरसीज लिमिटेड, जिसमें हम स्टेनलेस स्टील मॉड्यूलर किचन की मैन्युफैक्चरिंग करते हैं। और मैन्युफैक्चरिंग करने के बाद जब हम कंज्यूमर तक अपने प्रोडक्ट को लेकर जाते हैं तो हमारे कंज्यूमर से जो डील होती है बड़े लंबे समय में होती है। और हम किस तरह से उस पर काम करते हैं और कैसे अपनी सेल्स को बढ़ाते हैं। जो फार्मूला मैं अपनी कंपनी में लगाता हूं और जिससे मुझे सक्सेस हासिल हो जाती है, वही फार्मूले मैं आपके साथ शेयर करता हूं, क्योंकि मेरे जीवन का उद्देश्य है कि भारत के हर घर से एक सफल बिजनेसमैन तैयार हो सके। तो आज हम बात करते हैं five ways to get more customer, ताकि हम अपने बिजनेस को तेजी से ग्रो कर सकें। तो सबसे पहली बात जो है ना, जो हर बिजनेस ओनर जानता है, वो जानता है कि भाई मार्केटिंग करो। लेकिन ये एक अधूरी बात है। पूरी बात क्या है? Do marketing with consistency. Consistency के साथ मार्केटिंग होनी चाहिए। इसको मैं एक एग्जाम्पल के रूप में बताता हूं। बहुत सारे बिजनेस ओनर को ये पता होता है मार्केटिंग करेंगे तो लीड आएंगी और ज्यादा लीड आएंगे तो फॉलो करने में ज्यादा मेहनत लगेगी। मान लीजिए आपने जनवरी में एडवर्टाइजमेंट किया और एक हज़ार लोगों की लीड जनरेट हो गई। अब आपको लगता है यार हजार लोगों की लीड को हम फॉलो ही नहीं कर पाएंगे, तो दोबारा मार्केटिंग करने का फायदा क्या है? मार्केटिंग जब करेंगे जब ये लीड खत्म हो जाएगी। यही सबसे बड़ी एक मिस्टेक है एक बिजनेस ओनर की। हमें क्या करना है, जो हमने मार्केटिंग की उसमें से प्रोस्पेक्टिव क्लाइंट निकाले, मान लीजिए दस परसेंट निकले तो सौ लोग निकले। अब इन सौ लोगों में दस लोगों की डील हो गई, मतलब दस परसेंट मैच्योरिटी आ गई। कहने का मतलब लीड जितनी हमारे पास आई है उतनी लीड से हमारा सेल का वॉल्यूम कम आता है, और जब ये लीड खत्म हो जाती है फिर हम दोबारा मार्केटिंग करते हैं। फार्मूला ये नहीं है, सक्सेस का फार्मूला ये है कि do marketing consistently. हर महीने नई हजार लीड पैदा करते जाएं तो आपके पास इतनी लीड होंगी कि सेल्स का वॉल्यूम तीन गुना हो जाएगा अगर आप लगातार तीन महीने तक ऐसा करते रहे तो। करना क्या है, जनरेट मोर लीड। इस तरह से मार्केटिंग करें कि आपके पास large number of lead generate हो। जब large number of lead generate होंगी तो उनको फॉलो करने के लिए भी आप अपनी टीम को बढ़ाएंगे और टीम बढ़ेगी तो जो लीड जनरेट कर रहे हैं उसमें से ज्यादा से ज्यादा प्रोस्पेक्टिव क्लाइंट निकलेंगे, प्रोस्पेक्टिव निकलेंगे तो सेल कन्वर्जन बढ़ेगा और लगातार मार्केटिंग होती रहेगी तो लगातार लीड्स भी आपके पास आती रहेंगी। तो बिजनेस की ग्रोथ के लिए सबसे जरूरी है क्या करना है, हमें कंसिस्टेंसी से मार्केटिंग करनी है और अपनी पाइपलाइन में प्रोस्पेक्ट की लीड को बढ़ाते जाना है। मैंने आपसे कहा हजार में से सौ लोग आते हैं, लेकिन हर बार हजार में से सौ लोग आते हैं तो धीरे धीरे आपका प्रोस्पेक्ट लाइन भी बढ़ता जा रहा है। अभी तीन सौ हो गया तो डे सेल भी आपकी दस की जगह तीस हो गई, लीड भी तीन हजार हो गई। तो आपको क्या करना है, अपनी प्रोस्पेक्टिव पाइपलाइन को लगातार बढ़ाते जाना है। साथ ही साथ क्लोज मोर डील, ज्यादा से ज्यादा डील तभी क्लोज होंगी जब ज्यादा प्रोस्पेक्टिव लोग होंगे, और प्रोस्पेक्टिव लोग में से डील लगातार क्लोज करते जाएंगे, पुरानी लीड को फॉलो करेंगे तो आसानी से सेल ग्रो करेगी। एड मोर कस्टमर, Again and again and again, लगातार जब आप ये काम करते रहेंगे तो आपका सेल बढ़ेगा, सेल बढ़ेगा तो कस्टमर बढ़ेगा, कस्टमर बढ़ेगा तो बिजनेस बढ़ेगा। इसीलिए करना क्या है, लगातार मार्केटिंग करें, मार्केटिंग के तरीके को अच्छे से अपनाएं। और दूसरा, मार्केटिंग स्ट्रेटेजी में ना अगर आप वही करेंगे जो सबने किया है तो उतना ही मिलेगा जितना सबको मिल रहा है। आपको करना क्या है, डिफरेंट तरीके की मार्केटिंग करनी है, जैसे आपके कंज्यूमर को ठीक तरीके से आपके नाम, आपके ब्रांड के बारे में जानकारी हो और वो जब भी उस बिजनेस के बारे में या प्रोडक्ट के बारे में सोचे तो आपका नाम सबसे पहले जुबान पर आए। दूसरा हमें क्या करना है, ask more referral from happy customer proactively. देखिए, हमें पता है कि भाई ग्राहक मेरा संतुष्ट होगा, खुश होगा, सेटिस्फाइड होगा तो मुझे रेफरेंसेस देगा। लेकिन समस्या पता है क्या है, हम प्रोएक्टिवली उससे रेफरेंसेस मांगते ही नहीं है। मान लीजिए आपके 100 सेटिस्फाइड क्लाइंट हैं, तो इस बात की गारंटी है कि इसमें से 20% लोग, मतलब 20 लोग ऐसे होंगे जो आपको रेफरेंस देंगे। लेकिन क्या आपको पता है कि जो आपके 80% लोग और हैं, 80 लोग और हैं, ये भी रेफरेंसेस दे सकते थे अगर आपने रेफरेंसेस मांगे होते। इसका मतलब अपने हैप्पी एंड सेटिस्फाइड कस्टमर से रेफरेंसेस जरूर मांगे, और जब आप प्रोएक्टिवली उनसे रेफरेंसेस मांगेंगे तो आपके पास ज्यादा नई लीड आएंगी, और जो नई लीड आपके पास आएंगी ना वो मार्केटिंग से आई हुई लीड से बिल्कुल डिफरेंट होगी। क्यों? क्योंकि वहां पर मोर रिलायबिलिटी जुड़ी हुई होगी, क्योंकि उस ग्राहक का, उसके लिंक का, उसके रेफरेंस का एक ग्राहक आपके प्रोडक्ट का इस्तेमाल कर रहा है और उसने उसकी विशेषता बताई है। साथ ही साथ उस सेटिस्फाई क्लाइंट की क्रेडिबिलिटी भी उस लीड में जुड़ी होगी, इसीलिए उसके साथ डील क्लोज करना बहुत आसान हो जाएगा। फ्रेंड्स, नई लीड के साथ काम करना और रेफरल की लीड के साथ काम करना, दोनों में जमीन आसमान का अंतर है। वहां पर रेशियो ऑफ मैच्योरिटी अगर 1000 में से 10 आती है तो यहां पर 100 में से 20, 30, 40, 50 और ज्यादा भी आ सकती है। डिपेंड करता है कि आप कितने अच्छे तरीके से रेफरेंस देने वाले व्यक्ति के नाम और उसकी गुडविल का इस्तेमाल करके अपने प्रोडक्ट से उस कस्टमर को जोड़ना पसंद करते हैं, और वो कस्टमर पहले ही आपकी कंपनी से, आपके प्रोडक्ट से और आपके हैप्पी कस्टमर से इंस्पायर्ड है, इसीलिए वो आसानी से डील हो जाती है। इसीलिए प्रोएक्टिवली लीड जनरेट करने का तरीका क्या है, रेफरेंसेस मांगते रहें लगातार अपने सेटिस्फाइड क्लाइंट से, कभी होली पर, कभी दिवाली पर, कभी न्यू ईयर पर, कभी 26 जनवरी, 15 अगस्त और बहुत सारे फेस्टिव टाइम होते हैं जहां पर आप उनसे रेगुलर संपर्क में बने रहें। संपर्क में बने रहेंगे तो वो याद रहेगा, याद रहेगा तो रेफरेंसेस देता रहेगा। नेक्स्ट क्या है, नर्चर योर लीड्स। अभी लीड तो बहुत सारी हम जनरेट कर लेते हैं, लेकिन उसको नर्चर नहीं करते, मतलब उसको बाइफर्केट नहीं करते अलग अलग कैटेगरी में। और कैटेगरी क्या है, hot lead, warm lead and cold lead. Hot lead वो है जिसको अभी तुरंत उस प्रोडक्ट की जरूरत है तो उससे तो डील करें। वार्म लीड वो है जिसके पास प्रोडक्ट को खरीदने की इच्छा उसने दर्शाई और वो पावरफुल आपको लगी कि नहीं यार ये बंदा ले सकता है, तो वो वार्म लीड हो गई। और कोल्ड लीड वो जिसने केवल इंक्वायरी फीड कर दी थी और उसने कहा कि हाँ ठीक है, जरूरत होगी तो बात करेंगे। अब आपको करना क्या है, hot, warm and cold lead को आपको बाइफर्केट करना है और सभी के साथ कनेक्टेड रहना है। हम लोग क्या करते हैं, हॉट लीड और वार्म लीड के साथ कनेक्टेड रहते हैं और कोल्ड लीड को छोड़ देते हैं। मैंने कहा 1000 में से सौ लोग ऐसे हैं जो आपके प्रोस्पेक्टिव हैं और दस लोग जो हैं जिन्होंने डील की है। हम इन दस पर और सौ पर फोकस करते हैं। हजार में से देखें तो नौ सौ व्यक्ति ऐसे हैं जिनसे आपको और अच्छा बिजनेस आ सकता है, बशर्ते आप उनसे कनेक्टेड रहें। Pitch for the sale time to time. हो सकता है उसने आज इंक्वायरी डाल दी, लेकिन अगर आप रेगुलर उसको पिच करते रहेंगे तो जैसे उसको प्रोडक्ट की जरूरत पड़ेगी तो सबसे पहले ब्रांड रिकॉल जो करेगा ना माइंड में, वो आपका करेगा, क्योंकि आप रेगुलर उसको फॉलो अप कर रहे हैं और सेल्स के लिए पिच कर रहे हैं। बिल्ड क्रेडिबिलिटी, अपनी विश्वसनीयता को मजबूत करें और अपने कस्टमर के साथ अपने रिलेशन को डेवलप करें। अब रिलेशन डेवलपमेंट कैसे होता है? जब आप किसी व्यक्ति से लंबे समय तक अच्छी कम्युनिकेशन करते रहते हैं ना, तो कहीं ना कहीं एक मेंटल रिलेशनशिप बन जाती है। बातों ही बातों में हम एक दूसरे को जानना शुरू कर देते हैं, पहचानना शुरू कर देते हैं, और ऐसे बात करने से और सर कैसे हैं, और सर घर में सब ठीक है, और सर क्या चल रहा है काम धंधे में, और सर प्रोग्रेस कैसे हो रही है, और सर आजकल क्या कर रहे हैं। बहुत सारे बड़े डायलॉग मारते हैं, अजी बड़ी ठंड करवा रखी है, अजी बड़ी गर्मी करवा रखी है, अजी आपने तो बारिश करवा रखी है। सुना ना आपने डायलॉग, क्यों? कनेक्टिविटी बनी रहती है। फाइन। उसके बाद गेन देयर ट्रस्ट, और ट्रस्ट का बिल्ड होगा जब आप लगातार बात करते रहेंगे तो वो आपके बारे में जानेगा, और आपके बारे में जानेगा तो आपके प्रति और आपकी कंपनी के प्रति उसकी विश्वसनीयता बढ़ जाएगी। ये भी एक तरीका है। और उसके बाद follow up till deal close, जब तक फॉलो अप करते रहें जब तक वो हॉट, वार्म और कोल्ड, ये कोल्ड लीड वार्म ना हो जाए, ये वार्म लीड हॉट ना हो जाए। इसका मतलब कोल्ड लीड भी हॉट हो जाए और वार्म लीड भी हॉट हो जाए। लगातार फॉलो अप करते रहें। और मैंने एक स्पेशल वीडियो बनाया है कि फॉलो अप की स्ट्रेटेजी क्या बताती है कि ग्राहक को कैसे फॉलो करना है। फ्रेंड्स, अगर आप सच में बिजनेस को ग्रो करना चाहते हैं ना, तो इस चैनल पर बिजनेस से रिलेटेड बहुत सारे Videos दिए, बल्कि मैक्सिमम वीडियो बिजनेस से रिलेटेड है। उनको स्टेप बाय स्टेप देखेंगे, सीखेंगे, समझेंगे, और सीखने और समझने के बाद अपने बिजनेस में इंप्लीमेंट करेंगे, तभी ग्रोथ संभव है। फाइन। तो नर्चर करना है आपको अपनी लीड्स को। उसके बाद जो इंपॉर्टेंट बात है, नो देयर डिजायर। सबसे पहले ना, जब कोई भी कंज्यूमर लीड फीड करता है तो कहीं ना कहीं उसके माइंड में वो प्रोडक्ट होता है, या उसको लगता है भविष्य में इस्तेमाल करूंगा, या उसको करंट में जरूरत होती है, मतलब hot, cold and warm lead होती है। तो आपको क्या करना है, उसकी डिजायर को समझो, आस्क देयर रिक्वायरमेंट्स, उसकी जरूरत में उसको क्या क्या चीजों की रिक्वायरमेंट है, क्या वो प्रोडक्ट आपके पास है, अगर है तो उस प्रोडक्ट से संबंधित क्या बेनिफिट उस कस्टमर को हो सकते हैं, वो उसको अच्छे से समझाओ। जब आप समझाएंगे तो उसके मन में बहुत सारे डाउट होंगे, बहुत सारे ऑब्जेक्शंस होंगे, तो उनके डाउट और ऑब्जेक्शंस को क्लियर करें, एक एक बात को अच्छे तरीके से समझाएं। कस्टमर जब अच्छे तरीके से समझाता है, समझ जाता है, तो उसका विश्वास आपकी कंपनी के प्रति बढ़ जाता है, और वो जब भी प्रोडक्ट खरीदने की इच्छा जताता है तो वो आपके पास सबसे पहले आता है। Know their budget and willing to spend. देखिए दो अलग बातें हैं। सबसे पहले जानो कि उसका बजट क्या है उस प्रोडक्ट को लेकर, और दूसरा वो कितने पैसे खर्च करना चाहता है।
साधारणतः कस्टमर आसानी से बताता नहीं कि उसका बजट क्या है या कितने पैसे लगाना चाहता है, पर जैसे ही आप कॉस्टिंग देते हैं तो वो बता लेता है तो मेरे बजट में ही नहीं आ रही है। तो उससे पूछिए उसका बजट क्या है, किस बजट फ्रेम के अंदर आपको प्रोडक्ट चाहिए सर बताइए। जब आप पूछ लेते हैं तो कई बार वो आपको बता भी देता है। तो उस बजट के संबंधित आपके पास क्या क्या चीजें अवेलेबल है, क्या क्या फीचर्स अवेलेबल है, क्या क्या मॉडल्स अवेलेबल है, वो उनको जरूर ऑफर करें। इसका मतलब अपने ग्राहक के डिजायर को जरूर जानें। Find new segment of customer, अपने कस्टमर का नया सेगमेंट ढूंढें। नए सेगमेंट का मतलब क्या है, आप डिफरेंट डिफरेंट मेथड को सर्च करें कि और कौन से ऐसे मेथड हो सकते हैं जहां से लीड जनरेट होती है। मान लीजिए आप ऑफलाइन ब्रांडिंग करके लीड जनरेट करते हैं तो ऑनलाइन ब्रांडिंग कीजिए। Facebook, LinkedIn, Twitter, Instagram, YouTube, इन सभी तरीकों का इस्तेमाल कीजिए। गूगल एडवर्ड, तो आपके पास डिजिटल प्लेटफॉर्म के जरिए भी लीड आएंगी। अगर आप इवेंट्स में पार्टिसिपेट नहीं करें तो इवेंट में पार्टिसिपेट कीजिए, वहां से भी लीड जनरेट होंगी। बिजनेस रेफरल प्रोग्राम्स में आप नहीं जाते तो वहां भी जाना शुरू कीजिए ताकि वहां से भी लीड जनरेट होना शुरू करें। अगर आप कस्टमर से रेफरेंसेस नहीं मांग रहे तो रेफरेंसेस मांगना शुरू कीजिए। उसके बाद add more product to your segment. अभी प्रॉब्लम क्या है, मान लीजिए आपके पास एक तरह के पांच प्रोडक्ट हैं, तो आपको क्या करना है, पांच और कौन-कौन से दूसरे सेगमेंट के प्रोडक्ट हो सकते हैं, उस सेगमेंट लाइन को अपने बिजनेस में एड ऑन कीजिए। उससे क्या होगा, एक नया कस्टमर जो नए सेगमेंट के बारे में जानना चाहता है उस सेगमेंट के कस्टमर भी आपके पास आएंगे, और जब नए कस्टमर आएंगे तो नई सेल बढ़ेगी, और सेल बढ़ेगी तो इसका साफ-साफ मतलब है बिजनेस तेजी से ग्रो करेगा। तो आपको करना क्या है, ये पांच ऐसे तरीके हैं। सच में आपको एक बात कहना चाहता हूं कि मैं ये पांचों के पांचों तरीके मेरी कंपनी में इंप्लीमेंट करता हूं, इसीलिए हम धीरे-धीरे सेल्स का वॉल्यूम बढ़ाते जा रहे हैं और लार्ज नंबर ऑफ शोरूम और लार्ज नंबर ऑफ डीलर्स और large number of franchisee develop करते जा रहे हैं। एक्सपोर्ट में भी हम इन्हीं, इन्हीं टिप्स का इस्तेमाल करते हैं। तो करना क्या है, do marketing consistently, ask more referrals from your satisfied client, nurture your leads in hot, warm and cold and know their desire, उनकी जरूरत को समझें और नया सेगमेंट अपने कस्टमर के लिए इंट्रोड्यूस करें। आप देखिए दुनिया के बड़े-बड़े ब्रांड्स हर समय समय पर वो कोई ना कोई नया प्रोडक्ट लेके आते हैं, नए फीचर लेके आते हैं, नया एड ऑन कर देते हैं अपने प्रोडक्ट में, नई एडवांटेजेस उसकी जनरेट कर देते हैं, प्रोडक्ट को मॉडिफाई कर देते हैं, रिसर्च एंड डेवलपमेंट कर लेते हैं, जिसकी वजह से वही कस्टमर दोबारा से प्रोडक्ट खरीदने के लिए तैयार हो जाता है। तो फ्रेंड्स ये थे पांच ऐसे तरीके जिससे आसानी से आप अपनी सेल्स को बढ़ा सकते हैं। बिजनेस से रिलेटेड अगर आपके मन में कोई भी प्रश्न है तो मेरा आपसे रिक्वेस्ट है वो प्रश्न कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। आने वाले वीडियो में हम आपके सवाल के जवाब जरूर देंगे। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं Dr. Amit Maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।